श्री गुरु ग्रंथ साहिब प्रति पश्चिमी विद्वानों की राय। पर्ल एस बक, नोबेल पुरस्कार विजेता, श्री गुरु ग्रंथ साहिब प्रति सत्कार व्यक्त करते हुए लिखते हैं कि मैंने अन्य बड़े बड़े धर्मों की धार्मिक रचनाएँ पढ़ी हैं, पर मुझे उनमें दिल और मन को प्रभावित करने वाली इतनी शक्ति नहीं मिली जितनी कि गुरु ग्रंथ साहिब में से महसूस हुई है। यह बाणी लंबी होने के पश्चात भी गुंथी है। परमात्मा का सबसे उत्तम और पवित्र संकल्प चरित्र करती है। परमात्मा का सबसे उत्तम और पवित्र संकल्प चित्रित करती है। यह बाणी लंबी होने के पश्चात भी गूंथी है। परमात्मा का सबसे उत्तम और पवित्र संकल्प चित्रित करती है और मानव शरीर की अमली जरूरतों के अनुकूल है। उस बाणी में हैरानीजनक आधुनिकता मौजूद है। आर्नल्ड त्यानबी की राय में गुरु ग्रंथ की महत्ता। गुरु ग्रंथ साहिब मानवीय भाईचारे के साझे आत्मिक खजाने हैं। इसलिए यह जरूरी है कि गुरु ग्रंथ साहिब को जितना ज्यादा से ज्यादा लोगों के संपर्क में ले जाया जा सके, लाया जाए। जितने भी धार्मिक ग्रंथ उपलब्ध हैं, उनमें से गुरु ग्रंथ साहिब सबसे ज्यादा सत्कार योग्य हस्ती रखते हैं। जितना कुरान शरीफ मुसलमानों को प्यारा लगता है, जितना बाइबल ईसाइयों को प्यारा लगता है, गुरु ग्रंथ साहिब सिखों को उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि गुरु ग्रंथ साहिब सिखों के सदीवी गुरु हैं, आध्यात्मिक गाइड हैं। हवाला Sacred Writing of the Sikhs a UNESCO publication के अनुसार इस पुस्तक के पृष्ठ दस तिरानवे गुरु ग्रंथ साहिब की स्तुति में निरपक्ष रूप में लिखता है। मानवता का धार्मिक भविष्य धुंधला है, पर फिर भी इसके बावजूद एक चीज देखी जा सकती है कि जीवित ऊंचे धर्म पहले की निस्बत अब एक दूसरे के ज्यादा नजदीक हो रहे हैं। भविष्य में होने वाली धर्मों के Sikh धर्म और गुरु ग्रंथ साहिब जी की बाणी में कुछ ऐसी विशेष और कीमती बात जरूर है जो बाकी सारी दुनिया को बताई जा सकती है। एच एल ब्राडशा के अनुसार सिखी आधुनिक युग का धर्म है। अमेरिकन लेखक और इतिहासकार श्री ब्राडशाह Sikh धर्म के बारे में लिखते हुए कहता है, यह धर्म साइंस की कसौटी पर पूरा उतरता है, इसलिए भविष्य के लिए Sikh धर्म की आखिरी आशा और सहारा होगा।
उसके अनुसार
Sikhism is a universal world faith with a message to humanity. This is amply illustrated in the writing of Gurus. Sikhs must cease to think of their faith as just another good religion and must begin to think in terms of Sikhism being the religion for this new age. The religion preached by Guru Nanak to the faith of the new age. It completely supplants and fulfills all the former dispensation of older religions. The other religions contain truth, but Sikhism contains the fullness of truth.
अर्थात Sikh धर्म संपूर्ण विश्व का धर्म है, जिसमें हर प्रकार के मनुष्य के लिए संदेश मौजूद हैं। यह बात Sikh गुरु साहिबान की लिखतों में बहुत अच्छी प्रकार से रूपमान हुई मिलती है। सिखों को यह सोचना नहीं चाहिए कि उनका धर्म दूसरे धर्मों की तरह एक अच्छा धर्म है और ऐसे सोचना शुरू कर देना चाहिए कि Sikh धर्म एक नए युग का धर्म है। गुरु नानक देव जी का प्रचारित किया धर्म निसंदेह नए युग का धर्म है। यह पुराने धर्मों के सभी गुणों को अपने में संजोए बैठा है और उनके गुणों को पूरा करता है। बाकी धर्मों में सत्य का अंश है, पर Sikh धर्म में सत्य ही सत्य है, भरपूर रूप में सत्य है, या ऐसे कह लीजिए यह धर्म सारी की सारी सच्चाई है। यह धर्म सारी की सारी सच्चाई है। प्रोफेसर ब्राडशाह आगे लिखता है कि पुराने धर्म अपने समय में अच्छे धर्म थे, पर वह समय अब बीत गया है। हम गुरु नानक जी के धार्मिक प्रबंध में रह रहे हैं, या जैसे हम मौजूदा जीवन को सुखदाई बनाने वाले आविष्कारों और सहूलतों की प्रशंसा करते हैं और अपने तेज रफ्तार हवाई जहाजों, मोटर गाड़ियों और बिजली आदि को पुराने जमाने की घोड़ा बग्घियां और मोमबत्तियों से बदलने के लिए तैयार नहीं हैं। इसी तरह हम गुरु नानक देव जी के नए युग के धर्म को किसी भी पुराने धर्म और उसके अप्रचलित फलसफे से बदलना नहीं चाहते। मौजूदा स्पेस एज यानी हवाई युग के लिए Sikh धर्म एक सर्व साझा अर्थात यूनिवर्सल धर्म है। इसका हवाला हमें Sikhism universal message by Richardson Edison 1991 page 8 and also review February 2002 page 34 and 35 पर मिलता है।
दार्शनिक रसल। इंग्लैंड के प्रसिद्ध दार्शनिक रसल ने एक बार कहा था कि यदि तीसरे विश्व युद्ध दौरान चलने वाले एटम और हाइड्रोजन बमों की मार से कोई खुद किस्मत बच निकले तो उसको दिशा देने के लिए केवल Sikh धर्म ही एकमात्र साधन होगा। रसल से यह भी पूछा गया कि आप तीसरे विश्व युद्ध के बाद की बात करते हो, क्या यह धर्म तीसरे विश्व युद्ध के पहले मानवता को कोई नेतृत्व देने का सामर्थ्य नहीं रखता? इस प्रश्न के उत्तर में रसल ने कहा कि सामर्थ्य तो पूरा रखता है, पर सिखों ने इस धर्म के बेहतरीन असूलों को, जो शायद सारी मानवता के लिए अस्तित्व में आए हैं, हवा ही नहीं लगवाई। यह सिखों का सबसे बड़ा दोष है, जिससे वे कभी भी मुक्त नहीं हो सकते। रसल का कहा हुआ अक्षर अक्षर सच है।